Hello students, IB technical classes के अंदर आप सबका स्वागत है। आज हम लोग सल्फर हेक्साफ्लोराइड यानी SF6 circuit breaker की बात करेंगे। इससे पहले हम लोग एयर ब्लास्ट Circuit Breaker की बात कर रहे थे, तो वहाँ पर हम लोग क्या करा रहे थे, एयर को हाई प्रेशर के साथ स्ट्राइक करा रहे थे, जिसकी वजह से आर्क बुझ रहा था। ठीक है, आर्क एक्सटिंग्विश हो रहा था, कूलिंग इफेक्ट हो रहा था, तो वहाँ पर आपका एयर स्ट्राइक हम लोग करा रहे थे हाई प्रेशर के साथ। अब देखिए यहाँ पर हम लोग उसकी जगह पर क्या यूज़ कर रहे हैं, तो SF6 यूज़ कर रहे हैं, सल्फर हेक्साफ्लोराइड गैस का यूज़ कर रहे हैं। तो अब एयर की तुलना में ये SF6 के अंदर बहुत सारा एडवांटेज होता है, बहुत सारा प्रीफरेबल पॉइंट होता है, जिसकी वजह से इस टाइप का जो circuit breaker SF6 circuit breaker होता है वो मोर एडवांटेज अपने अंदर रखता है as compare to air blast circuit breaker, क्योंकि वहाँ पर हम लोग आर्क को बुझाने के लिए क्या यूज़ कर रहे थे, एयर यूज़ कर रहे थे। तो अब एयर का डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ और आपका SF6 का आप तुलना करेंगे तो SF6 का जो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होता है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है आपका नॉर्मल एयर की तुलना में। तो और भी बहुत सारा पॉइंट है, वो एक एक पॉइंट करके हम लोग बात करेंगे, लेकिन जो मेन पॉइंट है वो क्या है आपका डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ। चूंकि वहाँ पर एयर को हम लोग ऐसे आर्क क्वेंचिंग यूज़ कर रहे थे, आर्क को बुझाने के लिए यहाँ पर SF6 का यूज़ करेंगे, तो चूंकि SF6 एक अच्छा गैस है, अच्छा डाइलेक्ट्रिक मीडियम प्रोवाइड करता है, तो इसका जो आपका स्ट्रेंथ होता है इस टाइप के Circuit Breaker का वो ज़्यादा अच्छा होगा, ज़्यादा रेटिंग के लिए प्रीफर करेंगे हम लोग। तो ये आपका एयर Circuit Breaker की तुलना में बहुत अच्छा Circuit Breaker होता है। तो अब यहाँ पर चूंकि जो गैस यूज़ कर रहे हैं इसके अंदर कुछ विशेष प्रॉपर्टी होती है जो आपको एयर में नहीं मिलेगी, तो वो प्रॉपर्टीज़ क्या है, वो गुण क्या है, एडवांटेज क्या है, सबसे पहले उसको समझते हैं, फिर इसका कंस्ट्रक्शन और वर्किंग को हम लोग समझ लेंगे। बहुत आसान है ये भी SF6 circuit breaker भी। अब यहाँ पर सिर्फ हम लोग क्या, यानी कि आपका एयर ब्लास्ट की जगह पर यानी एयर की जगह पर हम लोग क्या करेंगे, आपका SF6 use करेंगे। बाकी वर्किंग बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं, SF6 use कर रहे हैं और इसका कुछ अपना एडवांटेज होता है SF6 का, इसीलिए इस टाइप का Circuit Breaker के अंदर मोर एडवांटेजेस हमको मिलता है। तो SF6 की प्रॉपर्टी क्या क्या है, तो फर्स्ट प्रॉपर्टी लिखा गया इट इज कलरलेस, और कलरलेस मतलब कोई कलर नहीं होता। दूसरा चीज़ क्या लिखा गया है, अडोरलेस, इसका मतलब इसके अंदर कोई स्मेल गंध भी नहीं होता। नॉन टॉक्सिक यानी ये जहरीला भी नहीं होता है, है ना, और यानी कि पॉइजन इसके अंदर नहीं होता है। नॉन इन्फ्लेमेबल यानी इसके अंदर आग भी नहीं लगेगा। तो ये प्रकार, इस प्रकार का जो गैस है ये आपके अंदर एक ही पॉइंट के अंदर बहुत सारे एडवांटेज आपको दिखाया गया। कलरलेस भी होता है, ऑडोरलेस भी होता है, नॉन टॉक्सिक भी और नॉन फ्लेमेबल भी होता है, यानी इसके अंदर किसी प्रकार का कोई कलर भी नहीं है और आपका गंध स्मेल भी किसी प्रकार का आपको नहीं प्रोड्यूस करता है, और नॉन टॉक्सिक यानी आपका जहरीला भी नहीं है और ये जलता भी नहीं है। तो ये आपका क्या है, एडवांटेज आपको एक तरह का मिला। दूसरा एडवांटेज क्या कहा जा रहा है, हायर थर्मल कंडक्टिविटी। इसकी थर्मल कंडक्टिविटी क्या होती है, अच्छी होती है, यानी आपका हीट को डिसिपेट करना, हीट को फैलाना, हीट को लेके जाना दूसरी जगह, ये अच्छा होता है इसके अंदर। तो higher thermal conductivity about two to two point five times than air. Air की तुलना में इसके अंदर थर्मल कंडक्टिविटी क्या है, दो से ढाई गुना अच्छा होता है, यानी also better cooling property than air, यानी कि आपका कूलिंग प्रॉपर्टी इसके अंदर क्या होगा, अच्छा होगा, बेटर होगा एज कंपेयर टू एयर। ठीक है, ये सेकंड पॉइंट। तीसरा पॉइंट लिखा है the gas is more electro electromagnetic, यानी इसकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रॉपर्टी भी एयर की तुलना में अच्छी होती है। चौथा पॉइंट क्या कहा गया, dielectric strength is 2.35 times then air, यानी आपका जो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है, ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ है, वो आपका क्या है, एयर की तुलना में बेटर है। यानी आपका सेम वोल्टेज पर अगर हम एयर यूज़ करेंगे और आपका हम एस एफ सिक्स यूज़ करेंगे तो एयर आपका क्या होगा, पहले पंक्चर हो जाएगा, पहले उसके अंदर आर्क प्रोड्यूस होगा, और आपका जबकि एस एफ सिक्स के अंदर ये आपका आर्क प्रोड्यूस नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसकी डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ, इंसुलेशन क्षमता वो एयर की तुलना में अधिक होती है। कितना? तो 2.35 टाइम्स बेटर होता है, अच्छा होता है डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ एयर की तुलना में। नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है, एक्सट्रीमली स्टेबल, यानी बहुत अच्छा ये स्टेबिलिटी, स्टेबल होता है, यानी ऐसा नहीं कि जिससे मन क्या रिएक्शन कर लिया, स्टेबल होता है। एंड इनर्ट, इनर्ट भी हम लोग कहते हैं ऐसे गैसेस को जो आपका नॉर्मल अवस्था के अंदर जल्दी किसी से रिएक्ट नहीं करता, इंडिपेंडेंट रहता है, दूसरे के साथ रिएक्ट नहीं करेगा जल्दी। तो ये भी आपका अच्छा property, extremely stable and inert, and its density is five, five times of air. Air की तुलना में इसका घनत्व, डेंसिटी भी पाँच गुना अधिक होता है। और लास्ट एडवांटेज क्या लिखा गया है, it is it, it has hundred times arc quenching property than air. सबसे इंपॉर्टेंट और फाइनल पॉइंट आपका क्या है कि 100 टाइम्स आपका आर्क क्वेंचिंग यानी आर्क को बुझाने का क्षमता वो बेटर होगा, अच्छा होगा एयर की तुलना में। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि एयर Circuit Breaker के अंदर चूंकि एयर की सहायता से हम लोग क्या करते थे, आर्क को बुझाते थे, अब उसी एयर की जगह पर हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, एस एफ सिक्स यूज़ करेंगे। तो इस एस एफ सिक्स के अंदर बहुत सारी प्रॉपर्टी है, इसका डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ अच्छा होता है, डेंसिटी अच्छी होती है, नॉन टॉक्सिक होता है, बहुत सारी प्रॉपर्टी रखने की वजह से इसका जो आर्क क्वेंचिंग प्रॉपर्टी यानी आर्क को बुझाने की क्षमता होती है वो एयर की तुलना में 100 टाइम्स बेटर होता है, अच्छा होता है। ठीक है, आर एस एन में। तो इस प्रकार इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, अब S F six circuit breaker को प्रीफर करेंगे आपका एयर ब्लास्ट Circuit Breaker की तुलना में, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर यानी हायर रेटिंग के लिए आपका कौन SF6 Circuit Breaker prefer किया जाएगा। तो अब इसका संरचना कंस्ट्रक्शन देखिए, थोड़ा आपको देखने में कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, लेकिन बहुत आसान चीज़ है। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी हम लोग एयर ब्लास्ट समझ चुके हैं, तो सेम इसी तरह का, केवल यहाँ पर एयर ब्लास्ट यानी एयर स्ट्राइक कराने की जगह क्या करना हमको SF6 स्ट्राइक कराना है। तो बाकी सारा चीज़ सेम होगा इसमें। बाकी देखिए आपका फिक्स कॉन्टैक्ट होता था, मूविंग कॉन्टैक्ट होता था, और फिर हम लोग वहाँ पर एयर को स्ट्राइक कराते थे। तो यहाँ पर एयर स्ट्राइक की जगह पर क्या स्ट्राइक कराएंगे, SF6 स्ट्राइक कराएंगे, SF6 का ब्लास्ट करवाएंगे। तो वही काम यहाँ पर किया जा रहा है। तो दो कॉन्टैक्ट है आपका, एक को हम फिक्स मेंबर कह रहे हैं और दूसरे को हम क्या कर रहे हैं, मूविंग मेंबर कहा जा रहा है। तो फिक्स वाला तो अपनी जगह स्थिर रहेगा, और जब आपका फॉल्ट होगा तो मूविंग वाला क्या हो जाएगा, आपका ए पार्ट होगा। अच्छा, थोड़ा संरचना भी देख लीजिए पहले, उसके बाद वर्किंग तो बहुत आसान है। यहाँ पर ये मूविंग वाला पूरा पार्ट है, मूविंग का जो लास्ट पार्ट है यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, insulating rod for operating moving member, यानी इसकी सहायता से आपका क्या होगा, ये मूविंग वाला जो पूरा कॉन्टैक्ट है, मूविंग कॉन्टैक्ट, ये ऑपरेट होगा किसकी सहायता है, insulating rod for operating moving contact member या मूविंग मेंबर, ठीक है। तो मूविंग मेंबर या मूविंग कॉन्टैक्ट को ऑपरेट कराने के लिए इंसुलेटिंग रॉड का यूज़ किया जाता है, इसकी सहायता से ये ऑपरेट होगा। और ये किससे कनेक्ट होगा, तो ये मूविंग कॉन्टैक्ट आपका रिले सिस्टम से कनेक्ट होगा, रिले मैकेनिज्म की सहायता से ये ऑपरेट करेगा। और क्या लगा हुआ है, तो यहाँ पर देखिए कॉन्टैक्ट, ये आपका फिक्स कॉन्टैक्ट है, लेकिन फिक्स कॉन्टैक्ट के साथ एक नया चीज़ यहाँ पर दिखाया गया है, आर्किंग हॉर्न। ये हॉलो टाइप का होता है, सिलेंड्रिकल टाइप का, सिलेंडर टाइप का होगा, जिसके अंदर जगह होगा, हॉर्न बना हुआ होगा। हॉर्न किसको कहते हैं, तो आपका सींग देखा होगा आपने, गाय का चाहे बकरी का चाहे हिरन का, इस तरह का सींग जो होता है उसके अंदर क्या होता है, तिरछा फैला हुआ टाइप का होता है। तो ये इसकी वजह से क्या होता है, इसको हम लोग आर्किंग हॉर्न भी कहते हैं। आर्किंग हॉर्न मतलब आर्क को फैला देने वाला। तो आर्क जब फैलेगा तो हमको मालूम है आर्क को जब फैला दिया जाता है तो उसका लेंथ बढ़ जाता है, और लेंथ बढ़ता है तो उसकी रेसिस्टेंस बढ़ती है और आर्क जल्दी बुझ जाता है, ठीक है। तो आर्किंग आप देखिएगा ट्रांसफार्मर घर के पास लगा होगा, वहाँ पर भी देखिएगा ट्रांसफार्मर के पास फ्यूज़ लगाते हैं हम लोग, तो उस फ्यूज़ के पास भी इस तरह का यहाँ पर फ्यूज़ लगा हुआ है, तो ये वाला इस तरह का हम लोग आर्किंग यूज़ करते हैं। तो ये आर्किंग हॉर्न यानी फ्यूज़ अगर मेल्ट होगा और यहाँ पर आर्क प्रोड्यूस होगा तो ये आर्क क्या कर जाएगा, फैल जाएगा और फैलने की वजह से जल्दी बुझ जाएगा, ठीक है। तो आर्किंग हॉर्न यूज़ किया जाता है आर्क को जल्दी बुझाने के लिए, आर्क को लेंथ को बढ़ाने के लिए हम लोग आर, आर्किंग हॉर्न का यानी सिंग टाइप का कंस्ट्रक्शन संरचना बनावट होगा, जिसकी वजह से आर्क फैल जाता है। तो ये आपका फिक्स कॉन्टैक्ट के अंदर बना होगा ताकि आर्क फैल जाए, लेकिन ये आपका मेन इक्विपमेंट नहीं है। मेन आपका आर्क किसकी वजह से बुझेगा, तो मेनली आपका आर्क जो बुझेगा वो एस एफ सिक्स गैस की वजह से बुझेगा। तो ये आपका यहाँ पर जो चैम्बर होता है यानी कॉन्टैक्ट, फिक्स कॉन्टैक्ट और मूविंग कॉन्टैक्ट के बीच का जो चैम्बर होता है इसी को हम क्या कहते हैं, आर्क चैम्बर कहते हैं, जहाँ पर आर्क बुझाने का काम होगा। तो नॉर्मल स्थिति में तो ये क्या होगा, यहाँ पर आपका क्या लगा हुआ है, पाइप टाइप का लगा हुआ है जहाँ से एस एफ सिक्स आएगा। इसके अलावा एस एफ सिक्स का एक टैंक भी होगा जो डायग्राम के अंदर नहीं दिखाया होगा, वो अंडरस्टूड है, आप समझ लीजिएगा कि कोई आपका एस एफ सिक्स का टैंक होगा जहाँ पर एस एफ सिक्स स्टोर होगा और वहाँ से ये एस एफ सिक्स गैस आ रहा होगा। ठीक है, तो बाकी आपका आप प्रिंसिपल समझ लिए। तो नॉर्मल स्थिति में क्या होगा, दोनों कॉन्टैक्ट क्लोज होगा, कोई दिक्कत नहीं, नॉर्मल करंट आपका फ्लो हो रहा होगा। लेकिन जैसे शॉर्ट सर्किट होता है, शॉर्ट सर्किट स्थिति के अंदर आपका रिले सेंस करेगा और आपका इंसुलेटिंग रॉड की सहायता से आपका मैकेनिज्म होगा, जिसकी वजह से मूविंग कॉन्टैक्ट सेपरेट होगा और जैसे मूविंग कॉन्टैक्ट सेपरेट होगा आपका यहाँ से क्या हो जाएगा, एस एफ सिक्स गैस इंसर्ट करेगा, इंटर करेगा। ठीक है, और ये मूविंग कॉन्टैक्ट किसकी सहायता से आपका काम कर रहा है, तो मूविंग कॉन्टैक्ट आपका जो काम करता है वो रिले की सहायता से काम करता है। तो सेम इसी तरह का सिस्टम, यानी यहाँ पर मैकेनिकल ऑपरेशन हो रहा है, तो सेम इसी तरह का मैकेनिकल ऑपरेशन आपका यानी कि गैस के पास होगा, जिसकी वजह से वॉल्व ओपन होगा और गैस वहाँ से रिलीज होगा और आपका ये वाला आर्क बुझेगा। ठीक है, तो आर्क बुझाने के लिए हम लोग क्या किए हुए हैं, जैसे यहाँ पर आर्क प्रोड्यूस होगा, ये आर्क बुझाने के लिए हम लोग क्या किए हुए हैं, यहाँ से आप देखिए एस एफ सिक्स गैस आ जाएगा और एस एफ सिक्स आकर स्ट्राइक करेगा, जिसकी वजह से आपका आर्क बहुत जल्दी फास्टली बुझ जाएगा थ्री साइकिल के अंदर ही, यानी आपका first cycle, two cycle and three cycle, उससे पहले ही आपका क्या हो जाएगा, आर्क बुझ जाएगा, आर्क पूरी तरह से क्वेंच हो जाएगा। अब जो गैस बचेगा, गैस को बाहर भी निकालना है एस एफ सिक्स गैस को, तो यहाँ पर आपका ये वाला जो वाल्व है, ये जब मूविंग कॉन्टैक्ट ओपन होगा तो ये वाल्व इधर से ओपन होगा, जिसकी वजह से जो गैस है वो बाहर आपका रिलीज हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका क्या होता है, एस एफ सिक्स का ऑपरेशन इस तरह से होगा। आपको समझ में आ रहा होगा, बहुत आसान चीज़। तो यहाँ से आपका एस एफ सिक्स आ रहा है, आर्क प्रोड्यूस होने पर इसके स्ट्राइक कराएंगे और स्ट्राइक जब होगा तो आर्क बुझेगा और गैस जो बचा हुआ होगा, ये गैस यानी आर्क बुझाने के बाद जो गैस होगा इसको हम बाहर रिलीज करेंगे। ठीक है, अब दूसरा चीज़, इसी चीज़ को यहाँ पर भी दिखाया गया आसान डायग्राम के अंदर। तो यहाँ पर अब देखिए ये वाला जो कॉन्टैक्ट ऊपर में इस तरह का दिख रहा है, ये दोनों मूविंग कॉन्टैक्ट है। ठीक है, और ये वाला आपका क्या है, फिक्स कॉन्टैक्ट। तो ये मूविंग कॉन्टैक्ट और फिक्स कॉन्टैक्ट, ये वाला आपका क्या है, ये मान लीजिए आपका फिक्स्ड कॉन्टैक्ट है, ये फिक्स्ड कॉन्टैक्ट है, और इधर वाला जो कॉन्टैक्ट है मूविंग कॉन्टैक्ट। और मूविंग कॉन्टैक्ट के ये जो लगा हुआ है, मूविंग कॉन्टैक्ट के साथ जो रॉड लगा हुआ है, ये रॉड यहाँ पर भी हमने दिखाया है, वही रॉड यहाँ पर है, तो इसको भी आप मूविंग कॉन्टैक्ट सपोज कर सकते हैं, यानी मूविंग कॉन्टैक्ट के साथ लगा होगा और इसकी सहायता से आपका मूवमेंट का काम होगा, ठीक है। तो अब देखिए जब आपका क्या हो रहा है, जैसे ही यानी मूविंग कॉन्टैक्ट नॉर्मल स्थिति में तो ये क्लोज है, यहाँ पर कोई आर्क प्रोड्यूस नहीं हो रहा है और आपका नॉर्मल करंट फ्लो हो रहा है। लेकिन जैसे ही क्या होगा, आपका फॉल्ट होगा और आर्क प्रोड्यूस होगा तो ये वाला क्या होगा, सेपरेट होगा, मूविंग कॉन्टैक्ट पीछे हटेगा। तो जैसे ही मूविंग कॉन्टैक्ट पीछे हटेगा तो अब यहाँ पर देखिए पहले गैस भरा हुआ, ठीक है, ये गैस क्या हो जाएगा, जैसे ही ये वाला कॉन्टैक्ट पीछे होगा तो ये अपनी जगह पर, यानी रॉड क्या करेगा अपनी जगह पर, और बाकी जो गैस है ये गैस कॉम्प्रेस्ड हो जाएगा, ठीक है। या आप सॉरी मूविंग कॉन्टैक्ट अपनी जगह पर नहीं बल्कि ये मूव करेगा, ठीक है। मूव कर रहा है तो क्या हो रहा है, आपका गैस कॉम्प्रेस होगा और यहाँ पर आपका वॉल्व टाइप का है जहाँ से गैस इधर आर्क की तरफ आएगा और आर्क के ऊपर क्या करेगा, गैस स्ट्राइक करेगा, जिसकी वजह से आपका आर्क बुझ जाएगा। तो ये एक मूविंग पार्टिकल, मूविंग ऑब्जेक्ट है। नॉर्मल स्थिति में यहाँ पर थोड़ा गैप रहता है जिसकी वजह से एयर आपका स्ट्राइक यानी गैस बाहर रिलीज नहीं होता, निकलता नहीं है। लेकिन जैसे मूव करेगा, मूवमेंट होने की वजह से आपका जो कॉम्प्रेशन है गैस का वो कॉम्प्रेस हो जाता है और आपका गैस क्या हो जाएगा, बाहर यहाँ पर रिलीज्ड होगा और आपके आर्क को बुझा देगा। तो ये नॉर्मल चीज़ है, दोनों तरफ से आप समझ सकते हैं, लेकिन बुक के अंदर एक ही डायग्राम दिया गया तो आप इसी के माध्यम से समझ जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आपका SF6 का डायग्राम जिसके अंदर हमने कंस्ट्रक्शन वर्किंग दिखाया और मेनली तौर से जो SF6 का एडवांटेज है उसको समझना, SF6 गैस का प्रॉपर्टी है उसको समझना। अब इस प्रकार का हम लोग SF6 गैस का यूज़ करके यदि Circuit Breaker बनाते हैं तो इसका आपका क्या होगा, एडवांटेज ज़्यादा होगा। हायर रेटिंग पर हम इसको प्रीफर कर सकते हैं, आपका जो आर्किंग टाइम है वो कम हो जाएगा, रिलायबल ज़्यादा हो जाएगा और आपका रप्चरिंग कैपेसिटी इसकी बढ़ जाएगी, डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ इसका बढ़ जाएगा। तो ओवरऑल आपका ये प्रकार का जो SF6 circuit breaker है उसको हम लोग हायर रेटिंग पर लगभग 750 केवी या उससे अधिक पर भी हम इसको प्रीफर करते हैं, हमको कोई प्रॉब्लम आर्क को बुझाने के अंदर नहीं होता है। आई होप ये चीज़ क्लियर हो रहा होगा आपको। इसके बाद आपका एक दो और आपका Circuit Breaker बचा है उसको हम लोग नेक्स्ट क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।